तो हम टेस्ट दे रहे हैं अच्छ को रिवाइस करते हैं ताकि हमारे तस्ट और रहे अच्छ से जाए ना गया सुदेंट तो लेट स्कार्ट इड़ी ओ पिडियो को कुप्यूटर आपके दिए है इस विडियो पार्श कंप्यूटर इंच वाइस हैं चैप्टर नूम्बर तू, Parts of Computer Students, हमने क्या पढ़ा था इस चैप्टर में? हमने Main Parts of Computer और जो भी Parts of Computer के उनके बारे में पढ़ा था हमने दो चीज इस चैप्टर में पढ़ी थी That is Main Parts of Computer या फिर Other Parts of Computer के बारे में तो आएए एक बार फिर से देख लेते हैं अपने main parts of computer अपने parts of computer के बारे में main parts of computer computer के चार main parts होते हैं monitor, keyboard, CPU, mouse ये चार ऐसी parts हैं जिनके बिना computer काम प्रॉपरली नहीं कर सकता ok student, monitor monitor जो आपको TV screen की तरह देखता है जिस पे हम output देखते हैं अपने उसको क्या कहते हैं that is monitor, keyboard keyboard, keyboard एक input device है student जिसका हम use क्या करते हैं computer को instructions देने के लिए करते हैं CPU, that is central processing unit CPU का full form क्या है, central processing unit इसका काम क्या होता है, ये computer का brain होता है जितना भी data process होता है, वो कहां प्योता है that is in CPU ok student, mouse, mouse एक pointing device अगर आपको कुछ भी select करना है तो आप किसका help लेते हो, that is mouse mouse में दो buttons होते हैं that is right click and left click और एक scroll bar होती है ok student, तो right और left click से हम select करते हैं चीजों को और scroll bar से up and down कर सकते हैं ok student, तो ये थे चार main parts आई इन के बारे में detail में देख लेते हैं monitor monitor, TV screen की तरह होता है student, जिस पे हम result देखते हैं ok student, इसको visual display unit भी कहते हैं क्योंकि हम इस पे अपनी movies को या फिर किसी भी चीज़ को और जैसे TV में देखते हैं, वैसे ही monitor पे देख सकते हैं next is cpu that is central processing unit, यह क्या करता है student, यह सारे data को process करता है यह computer का brain होता है, जो भी हम type करते हैं keyboard से, वो कहां जाता है cpu में जाता है, और cpu इसको process करता है और इसका result monitor को send करता है ok students, student next is keyboard, keyboard is used for typing text numbers, special characters, यहनि keyboard का use हम typing के लिए करते हैं कोई भी चीज़ हमें input करनी होती तो हम keyboard के through करते हैं keyboard में 104 keys होती हैं, इससे हम कोई भी number simply type करके enter कर सकते हैं next is student mouse, mouse is also known as pointing device, इसको हम pointing device भी कहते हैं यह इसका क्या काम होता है student, यह help करता है हमारे cursor को move करने में ठीक है इसके पास दो buttons होती हैं और एक scroll bar होती है student, here is some other parts of computer, computer के other parts भी हैं जिनके बिना computer properly work तो कर सकता लेकिन हम इसका use भी computer में अच्छे से और computer की चीज़ों को बढ़ाने के लिए कर सकते हैं speakers and headphones, speakers का क्या काम होता है student, जो भी हमें sound चाहिए होता है हमें बजाना होता है, हम किसमें बजाते हैं जाकर इन speaker, अखर हमें तेज हो इस चाहिए हो headphones, headphones और speaker में यह difference है student, जबी भी कोई चीज़ हम बजाते हैं speaker में loud बचते हैं, but headphones क्या करते हैं, headphones केवल हम अपने कानों में लगा लेते हैं, उसके बार यूज करते हैं, जिससे कि बाहर के लोगों को disturbance नहीं होती है next is printer, printer क्या करता है student, जो भी instruction या जो भी हमारे पास result होता है, उसको print करने में help करता है on paper, यानि कि कोई भी चीज़ अगर computer में लिखी है, तो उसको on paper print करने में printer help करता है स्कैनर कोई भी चीज अगर कम्पीटर में हमें देनी लाइक हमें फोटर स्कैन करनी हमें कोई बुक स्कैन करनी है तो हम किसकी हेल्ट से करते हैं स्कैनर की हेल्ट से सभी अगर बंग हो चली जाती है तो यह काम करता है पावर सप्लाई करने का थोड़ी देर के लिए जिससे आप अपने data को save कर सकते हैं यह help करता है computer को थोड़ी देर light जाने के बाद थोड़ी देर on रहने में ताकि आप computer को जो भी आप काम कर रहे हो उसमें से save कर सको okay students next is microphone microphone का क्या काम होता है student आप कुछ भी अगर आपको voice में बोलना हो तो microphone आपको help करते है computer में input देने के लिए okay student next is joystick joystick क्या होता है students अगर आपको कोई game खेलना हो तो यह एक ऐसे device है जो mainly gaming में use की जाती है यह क्या करता है objects को move करने में help करता है ठीक है अगर आपको कोई object move कराना हो like your remote control car remote क्या करता है object जो आपकी car इसको move कराता है तो joystick का भी यही काम है यह क्या करता है objects को move कराता है इसका main help mainly help किस में लेते हैं सब gaming में लेते हैं okay students next is model model में कैसा device है student जो आपके computer को internet से connect करता है web camera students web camera का uses लिए करते हैं ताकि हम pictures और videos को capture कर सके next is cd and dvd cd और dvd के हैं students storage device होता है यह क्या करता है आपको कोई भी चीज़ स्टोर कर नहीं हो तो आप cd और dvd में store कर सकते हो यह round shape में होते हैं चीक है students और यह information को permanently store कर लेते हैं अपने अंदर next is pen drive pen drive भी एक storage device है student लेकिन यह cd और dvd से जादा चीज़ों को store कर सकता है उनसे जादा storage pen drive में होती है cd और dvd से जादा storage कहां पाई जाती है pen drive में okay student pen drive are available from 1GB to 64GB यह कहां करते है pen drive कितने 8GB से लेके 64GB तक आते है okay students let them revise in details other parts of computer like printer scanner speakers and headphones cd microphone okay students speakers and microphones speakers का use किसलिए के रहाता है student to be recorded song is used to record voice music and sounds into the computer it's sometimes called a mic next is printer a printer is used for printing all the work done on the computer on a sheet of paper some printers print only black and white while some printers can print in card cd cd stands for compact disc it is rounding shape and used for story a lot of information okay student i hope chapter number 2 बहुत अच्छे से रिवाइस होगया हो इस chapter के test हम नेक्स सेशन में लेगे till then आपको यह chapter revise करना अच्छे से जो भी मैंने पढ़ाया है उसको revision करते रहना है ताकि आपका test अच्छे से जाए okay student thank you so much जाए